Punjabi गायक और अभिनेता diljit dosanjh ने bollywood इंडस्ट्री में अपनी धाक जमा ली है। दिलजीत ने अपने गानों और एक्टिंग से हर किसी को अपना दीवाना बना लिया है। अब सिंगर Parineeti Chopra के साथ अपनी आगामी नेटफ्लिक्स फिल्म पर अमर सिंह चमकीला की रिलीज के लिए तैयार है, जिसके लिए दिलजीत जमकर प्रमोशन करने में लगे हुए हैं। इसी बीच हाल ही में एक इंटरव्यू में सिंगर ने अपनी निजी जिंदगी को लेकर कई खुलासे किए। आइए जानते हैं। रणवीर अल्लाहबादिया से बातचीत के दौरान दिलजीत बोले, जब मैं ग्यारह साल का था तो मुझे मामा के साथ लुधियाना घर से दूर शहर में भेज दिया गया। उनके मामा ने सिर्फ दिलजीत को ले जाने का पूछा ही था कि उनके परिजनों ने उनसे बिना पूछे ही भेजने के लिए हामी भर दी थी। diljit dosanjh ने यह भी बताया कि मैं एक छोटे से कमरे में रहता था, सिर्फ स्कूल जाता था, वापस आता था, वहाँ टीवी भी नहीं था। उस समय सभी के पास फ़ोन भी नहीं होते थे और अगर किसी से बात करनी हो तो कॉल करने के लिए पैसे लगते थे, इसलिए मैं घर वालों से बहुत दूर हो गया। वहीं उन्होंने अपने घर वालों के फैसले को सही बताते हुए भी कहा कि मैं अपनी माँ की बहुत इज्जत करता हूँ, मेरे पापा बहुत प्यारे इंसान हैं, पर उस समय उन्होंने मुझसे कुछ नहीं पूछा, यहाँ तक कि ये भी नहीं कि मैं कौन से स्कूल में हूँ। इसी वजह से मेरा उन्हीं से नहीं बल्कि सभी से रिश्ता टूट गया। दरअसल साल उन्नीस सौ चौरासी में diljit dosanjh कलन के एक गांव में जन्मे थे। यहाँ लुधियाना में दिलजीत ने अपना हुनर स्कूलों में गाने गाकर दिखाया और अब वही दिलजीत हिट पॉप सॉन्ग्स दे रहे हैं। और साथ ही पिछले साल उन्होंने कोचेला म्यूज़िक फेस्टिवल में परफॉर्म कर उन्होंने पूरी दुनिया में प्रसिद्धि पाई। वहीं हाल ही में उनतीस मार्च को आई क्रियो फिल्म में दिलजीत करीना, तब्बू और कृति के साथ दिखाई दिए, तो अब वो परिणीति के साथ अमर सिंह चमकीला में नजर आने वाले हैं।